हेलो फ्रेंड्स, विल्कुम तो में चैनल, फ्रेंड्स आज एक न्यू प्रजेक्ट लाई हूँ, ये न्यू बाउन बेवी से लेकर एक साल तक के बच्चे के लिए होगा, इसे फ्रेंड्स मैंने एक साथ बनाया है, फ्रेंड्स और बेक एक साथ स्टार्ट किया है, इसकी साइड में सलाई नहीं आएगी, इसे अपनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने यहां पर सिक्स्टी फंदे डाले हैं, और सलाई मैंने ये छे नंबर की यूज़ की है, यहां 60 फंदे डाल के लिए है उसके बाद फ्रेंड्स मैंने यहां पर 4 फंदे यह दिखी एक सिधा दो उल्टे एक सिधा यह पट्टी के लिए हैं दोनों तरफ पट्टी बना लिए है तो आगे बताती हूं मैं आपको कैसे बनाया है वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल को पहले से हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यावाद बने रही है हमारे साथ और अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल मेरा सब्सक्राइब कर ल हैं तो अपने फैमिली मेंबर्स में अपने फ्रेंड्स सिर्कल में जरूर शियर किया की जिए ताकि आपके साथ साथ को सब भी एंज्वाइ कर सके हैं तो आइए करते हैं स्टार्ट कैसे बना है यह यह एक साथ मैंने स्टार्ट करके तो यहां तक बना लिया है आप अपने साइज के अकॉर्डिंग बना सकते हैं यहां से यहां तक दिखिये कितना है यह दिखिये यह साड़े आठ इंच है साड़े आठ इंच तो अब फ्रेंट्स उपर क्या किया है यहां पर यहां मैंने साइज फंदे डवाइट कर लिये हैं अब यहां से हम उपर का पॉर्शन बनाएंगे कटिंग करेंगे आम होल की गले की तो यहां पर दिखिए मनेगे, चार फंदे ये एक, दो, तीन, चार चार फंदे मनेगे छोड़ दिया पाटी के, उसके बाद एक, दो, तीन, चार, पान, चे है, साट, आठ, नो, तश, गयारा, ब़ान, तेरा तेरा फंदे फ्रेंट्स साइड के यह 26 फंदे फ्रेंड्स यह बैक साइड के हैं यहां फिर मैंने एक मारकर देख लिए 13 के बाद लगा दिया है फिर 26 के बाद एक मारकर लगा दिया है 13 फंदे यहां पे हमने रखे हैं पट्टी के और 4 फंदे यहां पे रखे हैं मैंने पट्टी के अब देखिए पहले हम बना लेते हैं ये बला पार्ट एक साइड का पहला फंदा उतार लेंगे ये दो फंदे बनाएंगे उल्टे एक फंदा सीता ये चार फंदे हमारे पट्टी के हैं इसमें हम आम होल भी बना रहे हैं और सारे बटन होल बना रहे हैं और इधर वाली साइड में हमारे बटने लगेंगे अब देखे एक दो तीन चार पांच छे शाट आट नो दस ग्यारां बारां तेरां तेरां पंदे हम ले लेंगे और ये मार कर निकालते हैं अब देखे इस सिलाई को हमने यहीं छोड़ देना है यह जो और यह दूसरी सिलाई ले लेंगे यहां हम दो फंदे घटा लेते हैं एक दो फंदे घटा लिए बाकी सारी सिलाई उल्टे बना लेंगे बाकी सारी सिलाई ले लेंगे भी ज़ ले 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 लेगे यहां फ्रेंट्स पहला फंदा उतारेंगे और दो फंदे बनाएंगे उल्टे एक दो ते इन्चार यहां हमारा आम हूल बनना है यह दिखे एक फंदा उल्टा बना लेंगे और इसके बाद हम यह उल्टा फंदा और एक यह सिता फंदा दोनों को ऐसे जाली डालते हुए बुन लेंगे यहां हमारा बडन हूल बन जाएगा अब की बार फ्रेंट्स यहां पर हम एक फंदा खिटा देंगे अब की बार बना है अब फ्रेंट्स यहां से हमारी कटिंग हो गई है और कटिंग नहीं करने हमने आम होल की तरफ से अब यहां हमने करने है गले की कटिंग यहां यहां यह जो पट्टी वाले फंदे हैं एक फंदा उतार लिया और यह दो फंदे उल्टे एक फंदा सीधा है यह हमारे पट्टी के फंदे हैं अब इन फंदों को हमने छोड़ देना यहीं पे इसमें डाल लगते हैं यह चार फंदे हमने यहीं छोड़ देना अब यहां देखिए एक फंदा बुन के दूसरे के उपर से निकाल दिया एक फंदा घटा दिया हमने यहां पर इजर से फंदा नहीं घटाई है झाउ तो अब देखे एक फंद हम और घटा देंगे यह देखे गले की कटिंग होगी हमारे और बाकी के फंद हम ऐसे बनते जाएंगे यह साथ फंद हैं हमारे पास तो यह हमने आम होल बना लेना है पूरा है यह साथ फंदों के साथ अब दोनों तरफ से कोई फंद नहीं भिटाना हूँ यह फ्रेंड्स एक साइट बना ली है मैंने यहां से लेके यहां तब यह चारेंच के आम होल बना ली अब इसको यहां छोड़ देंगी निकट कर लेते हैं यहां से हम तब इन फंदों को फ्रेंड्स हमने यहीं छोड़ देना है तो यह आगे वाले फंदे लेने है इस तरफ से भी ऐसे आम हूल की कटिंग दोनों तरफ से कर लेनी है और यह जो हमारे दूसरा फ्रेंड्स पार्ट है उसको भी हमने इसी तरह बना लेना है जैसे हमने यह वाला पार्ट बनाया है तो बना के दिखाते हूँ फिर आपको में यह फ्रेंड्स मैंने पूरा बना लिया है यहां तक यह देखिए यहां से गला गटाया है यह आम हूल गटाया है इस तरफ से इदर से बैक साइड का आम हूल गटाया है तो इसको हम ऐसे करेंगे तो यह देखिए हमारे यह बाट आ गया है इधर से इसको ऐसे करेंगे तो हमारे यह दूसरी साइट आ करेंगे तो यहां से हम फ्रेंड्स हम जॉइन्ट कर लेंगे उपर से फंदे तो बाकी के फंदे उठा के हम गला बनाएंगे यहां साथ फंदे हैं हमारे पास एक दो तेन चार पांट छे साथ और साथ फंदे इधर से बैक साइड से लेंगे और इनको जॉइन्ट करेंगे इसको फ्रेंड्स जॉइन्ट में ग्रोशिय से कर रही हूं यह दिखे इधर से एक फंदा लेंगे अब यह दूसरी दरफ से एक लेंगे इसको इसमें से ऐसे निकाल लेंगे आप जाओ तो आप सलाहियां से भी बंद कर सकते हो यह दिखे इसको यहां से ऐसे निकाल लेंगे अब दूसरी दरफ से एक फंदा लेंगे कि उसको अब दिखें जो यह हमारा लास्ट वाल हमारे पास एक फंदा बच्चा है जो सब में से क्रॉस करने के बाद एक फंदा लास्ट में है हमारे पास इसको हमने बैक गले में शिफ्ट कर लेना है ऐसे अब इसी तरह से यह वहला पार्ट के जोइंट कर लेंगे यह से शोल्डर जोइंट कर लिए हैं दूनों अफ्रेंट शेप इन हटा देती हैं इसके यहां हमने पट्टी के पांच फंदे रख चार फंदे रखे थे यह चार फंदे हमारे पास पट्टी के थे अपर इस यहां से बुनना शुरू करते हैं समय ही हम शाद तरि से और्टी एप इा फ्वान वादएंट के लेखे पार्या के लिएका यहार... हम यहां से हम पंदे उठाना शुरू करेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ हाट नौ दस दस पंदे फ्रेंट्स हमने जहां से उठाए हैं गले के अब यह फंदे हमारे जो बैक साइड में बच्चे हैं वो बुन लेते हैं नौ फंदे हमारे बैक साइड के बच्चे थे वो उठा लेंगे सिदा सिदा बुन लेंगे इनको अब दस पंदे फ्रेंट्स हमने यहां से यहां तक गले के उठाने हैं एक दो तेन चार पाँच छे साथ आठ नौ और दस दस फंदे हमने इस तरह से उठा गिए अब यह पट्टी के फंदे खोल लेंगे एक दो तीन चार पंदे पट्टी के यहां आठ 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 अब दो पंदे उल्टे आठ वर लास्ट वर फंदर सीथा एक दो तेन चार पाँ छे साथ आख नो तरस ग्यारा बारात 14 15 16 17 18 20 26 24 26 25 ताइड 29 30 30 31 34 29 37 फंदे हमारे पास गले पर है लफंदों उतारेंगे और फिर उल्टा उल्टारेंगे ये चार फंदे हमारे पट्टी की है और यहां फ्रेंड्स एक का दो कर लेंगे पट्टी के फंदों के बाद एक फंदा कटाएंगे आपक पालाईगे ये आपक का दूब बाद कर लेंगे ये ये दार फंदों के बाद एक फंदा रपकिता बाद बाद घंदे हमारे ये ये खंदों. पूई पूईरा कि भीदोगर के लागर के लागर के लागर करेंदी यहां एक कर दो कर एक करते हैं नेग्स पे लिचे लगारिकाच में जाए है लगान इसके बड़त दुलका एक रिंगा चार खंदे पट्टी के यहां दो का एक कर लेंगे और उल्टा बनेंगे कर लेंगे कर लेंगे कर लेंगे दिखे दू तीन चार यह पट्टी के फंदे यहां दो का एक कर लेंगे इसी तरह से दोनों सिलाइयों में हम इसको यह दो का एक कर लेंगे यहां गले की फ्रेंड्स यहां दिखे एक दो तीन तीन लाइने हमारी बन गई यह उल्टी उल्टी इस लाइनों के यह दिखे इतना गला बन गया हमारा तो अभी हम क्या करेंगे इसको यहां से पाइंट आफ कर लेंगे आप जितना बड़ा गला बनाना चाहते हो बना सकते हो मैंने छे स्लाइ बनाने हैं इसको पाइंट आफ कर लेंगे यहां मैंने सारे फंद पाइंट आफ कर लिये हैं इस गले को आप इस तरह से भी यूज कर सकते हो और अगर आप चाहो तो इसको ऐसे कॉलर की तरे भी यूज कर सकते हैं यहां तक हमने बटन होल बनाया यहां एक बटन लग जाएगा इसको कॉलर की तरह भी यूज़ कर सकते हैं यह हमारे दूनों फ्रंट और बैक बन गए है तो भी बनाने हैं बाजू देखो मैंने बना ली है इसका वीटियो नहीं बनाया यहां 14 फंदे डालके चार चार सलाई के बाद एक एक फंदा बढ़ाया है और इसके बाद यहां फ्रेंड्स मैंने पहले दो फंदे गटाई हैं फिर एक फंदा गटाया है और इसके बाद इसको बाद आफ कर लिया है यह हमारी पाजू के यारों की है इसके कटिंग एक तम से बराबर आ रही है अब इसको स्लाई कर लेते हैं फ्रेंड्स फाइनल लुक दिखाते हूं मैं आपको यह फ्रेंड्स मैंने कम्प्लेट कर लिया है यह दिखे इस तरह से आएगा यह स्ट्र इसका राउंड नेक बनाया है आप चाहो तो इसको कॉलर की तरह अब यह से यूज़ कर सकते हूं कि कॉलर की तरह भी बहुत सुन्दर लगेगा अब आप बनाये और फेट बैक मुझे चिरूर दीचिए कि आपको कैसा लगा है मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए डिसाइन के साथ तक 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 लिए बाइबाए थैंक्स वर वाचिंग हुआ है